हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका हमारे YouTube channel easy cooking with Neelu पे। तो आज हम लोग बनाएंगे बहुत ज़्यादा टेस्टी पाइनएप्पल केक की रेसिपी, जो बनाने में बहुत आसान होने वाली है और खाने में बहुत टेस्टी बनेगा ये। और ये जो केक था ना, ये बहुत सॉफ्ट बना था। तो आप वीडियो को पूरा देखिएगा। चलिए आज ये टेस्टी केक की रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो इसके लिए हमने यहाँ पे एक बड़ा सा बाउल लिया है, जिसमें हम लोग ऐड कर देते हैं one fourth cup refine oil. Refine oil add करने के बाद दूध, तो जो दूध है ना उसको हम लोग थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे, एक साथ ही पूरा दूध नहीं ऐड कर देंगे। पहले हमने देखिए यहाँ पे ऑयल के साथ थोड़ा सा दूध डाला है, बाद में और ऐड करेंगे। अब एक बड़ी छन्नी ले लेते हैं जिसमें हम लोग ऐड कर देते हैं पिसी हुई चीनी। मीठा आप अपने हिसाब से कर सकते हैं, हमने यहाँ पे आधा कप से थोड़ा कम लिया था चीनी। और अब हम लोग पहले इन तीनों चीज़ों को ना बहुत अच्छे तरीके से मिक्स कर लेंगे। और सबसे पहले हम लोग यहाँ पे एक छः इंच की केक टिन लेंगे और इसको ग्रीस कर लेते हैं। तो आपके पास जैसी भी केक टिन है आप ले सकते हैं, लेकिन अगर आप केक को थोड़ा हाइट पे बनाना चाहते हैं तो छोटी केक टिन का इस्तेमाल कीजिएगा। केक टिन को ऑयल से ग्रीस करने के बाद हम लोग यहाँ पे बटर पेपर लगा रहे हैं। ये ऑप्शनल है, अगर है तो आप लगाइए, नहीं है तो आप इसमें मैदा डाल के भी डस्ट कर सकते हैं। और यहाँ पे हम लोग कढ़ाई में केक को बनाएंगे। तो यहाँ पे एक बड़ी सी हमने कढ़ाई ले ली है जिसमें एक छोटा सा स्टैंड लगा दिया है। तो ये कढ़ाई को हम लोग प्रीहीट कर लेते हैं। तो इसे हम लोग ढक देते हैं और लो फ्लेम पे प्रीहीट होने देते हैं। तो अब हम लोग हमारे केक के बैटर में और इंग्रेडिएंट्स ऐड करते हैं। सबसे पहले इसमें ऐड करेंगे हम लोग डेढ़ कप मैदा। मैदा ऐड करने के बाद हम लोग इसमें ऐड कर रहे हैं एक छोटा चम्मच बेकिंग पाउडर और आधा छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। इससे ना केक बहुत स्पंजी और एकदम फ्लफ़ी बन के तैयार होगा। और अब हम लोग इसको छान लेते हैं और छानने के बाद इसे मिक्स करेंगे। तो ये देखिए हम लोग यहाँ पे इसे मिक्स कर रहे हैं और मिक्स करने के बाद अब इसमें हम लोग दूध ऐड करेंगे। तो जितना दूध का ज़रूरत हो उतना ही दूध आप इसमें ऐड कीजिएगा, बहुत ज़्यादा दूध नहीं ऐड करना, बहुत कम दूध नहीं ऐड करना। और एकदम ऐसा बैटर बना के तैयार रखना है कि जब उसे स्पैचुला से गिराएँ ना तो वो एकदम लगातार गिरता रहे। और हमने यहाँ पे लिया है ये पाइनएप्पल इमल्शन। ये इमल्शन जो होता है ना, इससे कलर भी आ जाता है, फ्लेवर भी आ जाता है। तो अगर आपको पाइनएप्पल केक खाना पसंद है ना तो इसे आप ज़रूर लीजिएगा, मार्केट में आसानी से मिल जाता है और थोड़ा सा लेंगे ना तो बहुत दिन तक चलेगा। तो बस आपको पाँच से छः ड्रॉप डाल के अच्छे तरीके से मिक्स कर लेना है। और फिर यहाँ पे हम लोग केक टिन में ये बैटर को ऐड कर देते हैं। जैसे कि आप सब देख सकते हैं बैटर कितना ज़्यादा स्मूथ बन के तैयार हुआ है। तो अब हम लोग हमारी प्री हीटेड कढ़ाई में इसको डाल देते हैं।
तो इसे आप ना सरफेस पे रख के दो तीन बार अच्छे से सेट कर लीजिएगा, उसके बाद ही इसमें रखिएगा, वरना जो बबल्स है ना उसकी वजह से केक्स में क्रैक आ सकते हैं। तो अब हम लोग इसे ढक देते हैं और 40 मिनट के लिए लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे हम लोग पकने देते हैं, पर बीच बीच में आप चेक भी करते रहिएगा। तो यहाँ पे 40 मिनट हो गए हैं, केक को एक बार चेक कर लेते हैं और ये देखिए जो स्टिक है ना उसको हम लोगों को बीच में इंसर्ट करना है और अगर उसमें थोड़ा सा भी बैटर नहीं निकल के आ रहा है तो हमारा केक एकदम पक के तैयार है। इसे ठंडा होने दीजिए और फिर इसे निकाल लेते हैं और आप एक बार देख सकते हैं कि हमारा जो केक है ना कितना ज़्यादा फूला बन के तैयार हुआ है और एकदम फ्लफ़ी भी है, ये देखने में ही लग रहा है। तो ये देखिए पीछे का जो बटर पेपर है ना उसे आप कुछ इस तरीके से निकाल लीजिए। तो यहाँ पे बटर पेपर निकाल लिया और ये देखिए नीचे से भी अच्छे तरीके से पक चुका है। तो आप ऐसे अगर केक बनाएंगे ना तो ये बहुत ज़्यादा अच्छा बन के तैयार होगा और साथ ही साथ बहुत ज़्यादा फ्लफ़ी और एकदम स्पंजी भी बनेगा। तो अब हम लोग इसे बहुत ज़्यादा अच्छे तरीके से ठंडा कर लेते हैं और केक यहाँ ठंडा हो चुका है, अब इसे कट करेंगे। तो यहाँ पे ना हमने एक थ्रेड लिया है जिसकी मदद से हम लोग केक की लेयरिंग करेंगे। तो यहाँ पे बस आपको थ्रेड को कुछ इस तरीके से लगाना है और उसके बाद इसे आप ऐसे दोनों साइड से करके स्टिच कर दीजिए। तो यहाँ पे केक को कट करने में थोड़ी मुश्किल तो हो रही थी लेकिन हो गया। आप ना साइड्स में चाकू से थोड़ा सा ऐसे मार्क लगा दीजिएगा जिससे जो केक होगा ना वो आसानी से कट हो जाएगा कुछ इस तरीके से। और ये आप देख सकते हैं कि केक कितना जालीदार बन के तैयार हुआ है, एकदम स्पंजी भी दिख रहा है ये देखने में ही। तो आप इसको ऐसे भी खा सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम लोग इसको क्या कहते हैं व्हिपिंग क्रीम से कवर करके सजाएंगे भी। तो यहाँ पे हमने लिया है ट्रॉपीलाइट का व्हिपिंग क्रीम, ये भी बाज़ार में बहुत आसानी से मिल जाता है। तो बस इसे हम लोग बोल में ऐड करके हम लोग इसे व्हिप कर लेते हैं। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे एकदम फ्लफ़ी व्हिपिंग क्रीम को हमें व्हिप करना है। तो अब हम लोग केक का नीचे वाला स्पंज ले लेते हैं और इसमें ऐड कर देते हैं ये चीनी पानी का मिक्सचर, क्योंकि हमने ना केक में कम चीनी का इस्तेमाल किया है, क्योंकि यहाँ पे चीनी पानी का घोल भी लगाना है, व्हिपिंग क्रीम में भी क्रीम होती ही है और उसके बाद हम लोग यहाँ पे पाइनएप्पल क्रश लगाएंगे, उसमें भी क्रीम होती है। तो यहाँ पे हम लोगों ने एक पाइपिंग बैग में ना व्हिपिंग क्रीम को भर लिया था जिससे आसानी हो केक में डालने पे। तो कुछ इस तरीके से यहाँ पे हम लोग केक पे व्हिपिंग क्रीम लगा देते हैं। उसके बाद हमने यहाँ पे लिया है पाइनएप्पल क्रश, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। तो एकदम मार्केट स्टाइल बना के तैयार कर रहे हैं हम लोग, तो इसीलिए इसमें ये सारे इंग्रेडिएंट्स ऐड कर रहे हैं। तो पाइनएप्पल क्रश को ऐड करने के बाद भी कुछ इस तरीके से फैला लेंगे और ये जो नाइफ़ है ना इसको आप बीच में क्लीन भी करते रहिएगा।
वरना जो वाइट व्हिपिंग क्रीम है ना उस पर येलोइश कलर आ जाएगा। उसके बाद हमने ऊपर इसके पाइनएप्पल डाले हैं कुछ, और फिर हम लोग इसको ऊपर वाले से कवर कर देंगे।
और इसको सोक करेंगे।
तो जो ऊपर वाला है ना उसको आपको नीचे की साइड रखना है और जो सेंटर वाला था उसको ऊपर की साइड रखिएगा। इससे ना केक का जो ऊपर वाला सरफेस है वो एकदम फ्लैट बन के तैयार होगा और एकदम अच्छे तरीके से कोट भी हो जाएगा व्हिपिंग क्रीम से। तो बहुत अच्छे तरीके से आपको व्हिपिंग क्रीम इसको लगानी है और एकदम स्मूथ कर दीजिएगा व्हिपिंग क्रीम लगा लगा के। और जब ये अच्छे तरीके से कवर हो जाए ना व्हिपिंग क्रीम से, इसको फ्रिज में रख दीजिए जिससे ये सेट हो जाए। और उसके बाद यहाँ पे हम लोग इसके ऊपर डिज़ाइन बनाएंगे। तो यहाँ पे हम लोगों ने थोड़ा सा ना पहले वाइट व्हिपिंग क्रीम को एक पाइपिंग बैग में भर लिया था और जो बची व्हिपिंग क्रीम है उसमें हम लोग ना ये येलो इमल्शन मिला रहे हैं, जिससे जो व्हिपिंग क्रीम है ना उसमें भी फ्लेवर और कलर आ जाए। और यहाँ पे ये येलो वाले हम लोग फ्लावर्स थोड़े बड़े बनाएंगे और वाइट वाले थोड़े छोटे, जैसे कि आप सब देख सकते हैं। तो बस जो भी आपको डिज़ाइन पता हो आप ऐसे बना सकते हैं। मुझे तो यहाँ ज़्यादा डिज़ाइनिंग नहीं आती है, तो मुझे जैसा आता था मैंने वैसे बना के यहाँ पे आपको दिखाया है। तो कुछ इस, इस तरीके से हम लोग फ्लावर्स को बनाएंगे। और ये देखिए यहाँ पर हमारा बहुत ज़्यादा टेस्टी ये पाइनएप्पल केक बन के तैयार है, जो बेकरी से भी अच्छा बन के तैयार हुआ है, क्योंकि हमने इसे घर पे बनाया है एकदम होम इंग्रेडिएंट्स को इस्तेमाल करके। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और ये बनाने में बहुत आसान है, जल्दी बन के तैयार ही हो जाएगा और बहुत टेस्टी लगेगा। तो एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। और अगर आपको हमारी आज की पसंद आई है तो लाइक कीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना नहीं भूलिएगा, जिससे जब भी हम लोग ऐसे रेसिपीज अपलोड करें तो आपको उसकी नोटिफिकेशन मिल जाए और आप उसे देख सकें। अभी आगे भी हम लोग और केक की रेसिपी अपलोड करेंगे, तो ज़रूर से ज़रूर बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। मिलते हैं आपसे अपने अगली वीडियो में। वीडियो को पूरा देखने के लिए थैंक यू और बाय।